जिनके द्वारा देश की संप्रवदा को चौनती दी जा रही हो राज्य की सत्ताधारी पार्टी उन लोगों के हितों के बारे में ज्यादा चिंतित हो तो सौभाई कुरुप से देश का करशन चौनाओं के प्रति बढ़ता है जो भी ब्यक्ति देश और दुनिया से दिल्ली में आता है तो अद दिल्ली की दुर्दसा देख करके उसको ऐसास होने लगता है कि वस्तों में यही रास्ति रास्दानी दिल्ली है यहाँ पर न सड़के हैं न सुद्ध पेजल की विवस्ता जनता की वनियादी सुविधाओं से बंचित करके पांच वर्स के दोरान दिल्ली की केजड़ी वाल सरकार ने पूरे दिल्ली की जनभावनों के साथ खिलवाड किया है भायो बेनों आज से साड़े पांच वर्स से पहले इस देश ने मोदी जी के नित्रतों में विस्वास किया था मोदी जी ने देश के लिए जो कहा सो करके दिखाया दो करोड गरीबों को मकान दिये चार करोड गरीबों को बित्त के कनेक्शन दिये आठ करोड गरीबों को रुसोई कैस का कनेक्शन दिया दस करोड गरीबों को एक एक सोचाले बनवा करके दिया बारा करोड किसानों को प्रधान वंतरी किसान समान निधी का लाव दिया पंदरा करोड किसान, पंदरा करोड नौज़वानों के लिए प्रधान मंत्री मुत्रा योजना, स्टेंड़ अप की योजना, स्टार्टेप की योजना, मेकिन इंडिया की योजना के मात्यम से आर्थिक स्वावलंबन का रास्ता खुलवाया देश के अंदर 46 करोड गरीबों के ले प्रधानमंत्री जंधन योजना में एक-एक बैंक में उनका एकाउंट खुलवाने की विवस्ता की और पचास करोड गरीबों को आईसमान भारत में पांच लाख रुपे तक की स्वास्त बीमा की सुप्धाप लब्द करवाई एक तरह मोदी जी ने लोग कल्यान करी योजना कोई मजबूती के साथ लागू किया जहां जहां पर भारती जंता पार्टी की सरकारें थी राज्य सरकारों ने केंदर के साथ तालमेल बिठा करके इन योजना को लाख वाप ने यहां लागू किया तो वहाँ का गरीब, वहाँ का सामा ने नागरी के नियोजनाओं से लाभवनी थोतावा दिखाई दिया लेकिन भाईो बेनो, दिल्ली के अंदर से अर्विंद केजडिवाल ने एक भी योजना दिल्ली के अंदर लागू नहीं होने दी याद करिए पांच वर्स पहले विदान सबा चिनाओं में केजडिवाल ने कहा था कि हम पाट साला खोलेंगे, हर विदान सबा में एक एक नया स्कूल खोलेंगे पाट साला तो नहीं खोल वाई, लेकिन महले मुले में मुदु साला की दुकाने खुडवा दी पांच साल पहले से अर्विंद केजडिवाल ने कहा था कि हम घर घर में आरो का पानी पहुचाएंगे लेकिन आरो का पानी तो नहीं पहुचाएंगे भाईयों दिल्ली में यमनाजी के पानी को इतना जहरीला बना दिया कि स्वेयं खांसते-खांसते-दिल्ली के लोगों को भी खांसने के लिए मजबूर कर दिया है यानि जहरीला बना दिया है मैं अरविंद कैजरिवाद से पूछना चाहता हूँ प्रद्धान मंतरी मोदी जी ने नमामी गंगे की प्रियोजना लागू की नमामी गंगे में गंगाजी और यमनाजी समेथ गंगा की सहाइक नतियों को निर्मल बनाना था नमामी गंगे परियोजना का सबसे क्रिटिकल पॉइंट था उत्तर प्रदेश में कानपुर कानपुर के नीचे गंगा जी की स्थिती थी कि वहाँ सभी जलिय जियू नश्ट हो गए थे आज से पांच वर्स पहले कुछ नहीं था बदबू थी जैसे दिल्ली में यमनाजी में आसे भायो बेनो ढाई तीन वर्स पहले हमारी सरकार उत्तर प्रदेश में आई प्रधान मंत्री मोदी जी की स्कीन थी हम लोगों ने लागू की आपने देखा होगा अब इसली बार प्रियाग राज कुम्ब में गया होंगे 25 करोड सरदालों कुम्ब में गये अविराल गंगा निर्मल गंगा की दर्शन होए मैं स्वयम विकत वर्स दो बार प्रियाग राज में गंगा स्नान करने के लिए गय था क्या इस्तिती है विवन्द पंचिमी के दिन आपने देखा होता मैं प्रियाक राज में गंगा जिमें स्वेंट डूकी लगाए गंगा जल का आच्मन किया मैं चनादी देता अर्विंद के जड़िवाल को कोई जाए यमनाजी में और यमनाजी के पानी में असनान करके दिखा ले और आजमन करके दिखा ले तो मैं भी इन्हों ने भी यमनाजी के लिए कुछ किया यमनाजी की गंदगी के लिए कोई जम्यदार है के जिडिवाल सरकार जिम्मेदार है यहां का मुख्यमंत्री अर्बिंद के जिडिवाल इसके जिम्मेदार है एक जमाने में दिल्ली की पब्लिक ट्रास्पोर्ट इसकी जो भियोस्ता थी वह बहुत आदर्समानी जाती थी याद करें जब दिल्ली में ऐसी मदनलाल खुराना जी मुख्य मंत्री वा करते थे जब सिक्साइब सिंग बर्मा जी दिल्ली के मुख्य मंत्री वा करते थे जब सर्देय अटल बहारी बाचपई जी देश के प्रधान मंत्री थे उन्होंने दिल्ली मेट्रो की बात की कल पना करिए आज दिल्ली के अंदर मेट्रो नहीं होता 36 लाग से लेके 50 लाग सवारी प्रति दिन जिस मेट्रो से सफर करते हैं दिल्ली की लाइफ लाइफ लाइन बन गई है ये मेट्रो नहीं होता तो दिल्ली की क्या दुर्गती होती DTC कभी दिल्ली की पब्लिक ट्रांस्पोर्ट की सबसे बहतरी इन विवस्ता देश की मानी जाती थी केजडिवादल अपने जमाने में कुछ जोड तो नहीं पाया मेट्रों के फेज़ फोर के कारे को रुकवा दिया नहीं होने दिया अगर हाई पोर्ट इसमें इंटर्फियर नहीं करता दिल्ली की मेट्रों भी अब तक बंद हो गई होती और भाईयो बेनो DTC आज से पांच साल पहले उनके पास पांच जार बसों का बेड़ा था अच्छी खासी पसे चलती थी लेकिन आज DTC की स्थितिति क्या वा आधी हो गई है और अगर केजडिवाल की यही चलेगी तो एक दिल्ली की लोगों को पैदल चलने के लिए मजबूर होना पड़ेगा एक गएर जिम्मेदार और गएर भरोसे मंद बेक्टी के द्वारा कैसे कैसे बक्तबे दिये जाते है भारती जंता पार्टी के नेताओं के खलाब बक्तबे देते हैं फिर कहते हैं सबूत हैं और बाद में कोट में नाक रगड के माफी मांगते हैं कि साब यह तो गलती हो गई है देश के अंदर देश की राजदानी में मुख्य मंत्री ऐसा होना चाहिए जो राजदानी के इन रूप हो जो राजदानी की अस्तर को प्रतेक नाकरी के जीवन में ब्यापक परिवर्तन ला सके और इसलिए आज मैं कहने के लिए आया हूँ आज प्रता एक सज़न मुझे मिलने के लिए आ रहे थे मैंने उन्हें साड़े नो बज़े का समय दिया वे सज़न पहुँचे ग्यारा बज़े मैंने पोछा भी आपको साड़े नो बज़े का समय दिया था आपने साड़े नौ बजे का समय दिया था लेकिन मैं नौ बजे पहुंचने के लिए आया था नौ बजे पहुंचना चाहता था लेकिन साहिन बाग के जाम ने पूरी दिल्ली को जाम कर दिया है वाई ओगे नो याद करिए यही अर्विंद के जिडिवाल है यही अर्विंद के जिडिवाल है जब जीनियों जामिया मिलिया में नारे लगे थे और कितने खतरनाग नारे लगे थे अवजल हम सर्मिंदा है तेरे कादिल जिंदा है यह अवजल कौन था देश की संसत पर हमला करने का जो मुख्य बुनागार था उसके समर्थन में नारा लगाने वालों के प्रती अरविंद केजडिवाल की सानवूती होती है भारत तेरे टुकडे होंगे का नारा लगाने वाले उनके प्रती अरविंद केजडिवाल की सानवूती है पुलुमामा के हमलावरों के प्रती अरविंद केजडिवाल की सानवूती है यारेविंदे केजरीवाज देश की सेना से सबूत मानता है सर्चिकल इस्टाई का देश के दुस्मनों के माद में गुस करके भारत के बहुत दूर्चवान पाकिस्तान की ऐसी की तैसी भेरके हैं और ये व्यक्ति सबूत मानता है देश से देश की सेना से सबूत मानता है और यह व्यक्ति लगातार देश की भावनों के साथ खिलवाड करने का आदी बनने के साथ ही देश की जंता को देश की रास्ति रास्दानी की जंता को बुन्यादी सुद्धाय प्लब्द्य करवाने की वज़ाए बाईो बेनों यहां पर अभ्यक्ति धर्ना प्रदर्सन के माध्यम से अनामस्य ग्रूप से समय बर्बाद करके अब साहिन बाग के लोगों को बिर्याने खिलवाने का कारे कर रहा है उसकी सानवोती यहां की दिल्ली की जनता के प्रति नहीं यहां की जनता को अच्छी सिक्सा मिले यहां की जनता को अच्छी स्वास्ते की स्विधा मिले यहां अच्छी सड़क मिने यहाँ पे डेनेस सिस्टम हो, यहाँ सिवर सिस्टम हो, यहाँ पर जनता को पबलिक ट्रांस्पोर्ट की बहतर स्विधा मिले, लोगों को सुद्ध बे जल की आपूरती हो सके, इसकी चिनता अरविंद केजडिवाल को नहीं, उनकी चिनता तो साहिन बाद से है, उनकी दिन लोगों से है जो भारत के खिलाब कारे करते हैं और भायो बेनो आज यही कहने के लिए आज मैं आपके बीच में हपर पस्थित हुआ हूं ये चुनाओ पूरा का पूरा चुनाओ ये पूरा का पूरा चुनाओ बायो बेनो भारती जनता पार्टी आपके सामने दिकास सुसासन और राष्टबाद की मुद्वे को लेकर के लड़ रही है भारती जनता पार्टी की सरकार है प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में 1731 अनुत्राइच कलोनियों को उत्राइच करने और प्रधान मंत्री आवास योजिना कालाथ प्रतेक परिवार को मिल सके उन्हें निसुलक बिद्दुत के कनेक्शन की सुविदाब लब्द हो सके उन लोगों को सुद्व पेजल के आप पुर्ती उन लोगों के लिए हो सके इसके लिए भारतिय जन्ता पार्टी इस चुनावी समर में आपके बीच में बस्तित हुई है भारती जंता पार्टी अपने मुद्दों के बल पर विकास और सुसासन के मुद्दों के दम पर देश की रासदाने को उसका गौरो दिलाने के दम पर आज इस चनाव में आपके वीच में हाँ पर पस्थित हुई है और आप सबसे यही अपील करने की आज मैं आपके वीच आया हूँ कि भाईयों बेनों ये कार एकिवल भारती जंता पार्टी कर सकती है मोदी जी ने किया है और मोदी जी ने करके दिखाया है मोदी जी के सुस्षी नित्रतों पर कोई संदे किसी को नहीं और जब मोदी जी के नित्रतों में पुरे देश के अंदर एक अभ्यान चला है तो ये CAA के खिलाब जो धर्ना प्रदर्शन चला ये धर्ना प्रदर्शन करने वाले भी जान रहे है कि ये नागरिता संसोधन कानून के खिलाब जिस धर्ने पर बैठे हैं उनको भी नहीं मालूम क्यों धर्ने पर बैठे हुए हैं लेकिन भाई योबे नो ये साइन बाग तो एक केवल बहाना है असली निसाना तो उनका वहाँ पर है जिसे वे समाधान नहीं चाते थे लेकिन मोदी जी के कारण उन समस्याओं का समाधान हुआ जैसे महला ससक्तिकर्ण के नारे कांग्रेस की सरकारे लगाती थी लेकिन महला ससक्तिकर्ण का कारे नहीं हुआ तीन तलाकी कुपरथा को परणान मंत्री मोदी जी ने सदेव के लिए समाधा कर दिया देश के अंदर फत्वों की राजनीती समाधा हुई बाबा साथ भीम्राम बेटकर कस्मीर में धारा 370 का विरोद किये थी और नौने कहा था ये धारा 370 देश के अंदर अलगावाद का कारण बनेगी अलगाबाद का कारण बनी धारा 370 को हटाने का कारे किसी ने किया प्रधान मंत्री मोदी जी ने और ग्रह मंत्री अमित साजी ने किया बायो बैनो प्रधान मंत्री मोदी जी और ग्रह मंत्री अमित साजी का विनंदर होना चाहिए था लेकिन अर्विंद केजडिवाल और कॉंग्रेस विरोध करती है धारा 370 के मुद्दे पर पूरा देश खुस्ता क्योंकि बारा साथ भीमराम बेट कर धारा 370 को हटाने की प्रबल समर्थ तक थे तो दिल्ले विधान सभाद चुनाव और इसे को लेकर सबी पार्टियां जोर अजमाईश कर रही है फिलाल अर्विंद के जवाल पर हमला यहां पर सीम योग याद इतनात का